स्वागत है आप सभी का आपके अपने फेवरेट एजुकेशनल प्लेटफॉर्म पे, जिसका नाम है magnet brains hindi medium, जिसमें आज हम पढ़ने जा रहे हैं एक बड़ा ही शानदार टॉपिक। बहुत ध्यान से आप देखिएगा क्योंकि यहां से बहुत सारे जो क्वेश्चंस हैं भैया वो पूछ लिए जाते हैं आपकी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में। और आज हम बात करने वाले हैं रेडॉक्स अभिक्रियाओं के प्रकार के बारे में। पर इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले हमें इस चैप्टर के जो पुराने वाले जो एपिसोड्स हैं, पुरानी जो कहानी है, उसको दिमाग के अंदर फिट रखना बहुत जरूरी है। तो बहुत ध्यान से देखिएगा, इस पर्टिकुलर चैप्टर में अभी तक हमने क्या-क्या पढ़ लिया है, मतलब ये कि जो कहानी है वो अब तक कैसी है इसके बारे में हम बात करने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद हम सारे जो टाइप्स होते हैं रेडॉक्स अभिक्रिया के, जो जो भी प्रकार होते हैं उन सब के बारे में हम बात करेंगे। पर उसके पहले एक बार इस पूरे चैप्टर का एक बढ़िया वाला जो है क्या लेने वाले हैं भाई, तो रिव्यू लेने वाले हैं। चलो, तो मैंने कहा भाई सुनो, कहानी अब तक में, अब तक कहानी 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 अब तक, मैं क्या कह रहा हूं, कहानी अब तक। यहां पर हमने पूरी बात कर ली किसके बारे में कि भाई रेडॉक्स अभिक्रिया क्या होती है। और जब हम रेडॉक्स अभिक्रिया को जूम करके देखेंगे तो हमें यह पता चलेगा कि दो चीजों से मिलकर बनी हुई है। भाई एक तो आपका अपचयन है जिसको आप रिडक्शन कहते हो, राइट, बोलो यस सर। इसका एक और नाम है, यदि आप ध्यान से देखेंगे तो भाई यही आपका अवकरण कहलाता है, ठीक है जी, यस सर। साथ में यदि हम ध्यान से देखेंगे तो भाई हमें कौन सी चीज मिलेगी, तो भैया अपने को मिलने वाला है उपचयन। क्या मिलने वाला है, तो आपने कहा सर उपचयन मिलने वाला है। और ये जो उपचयन है इसको हम क्या बोलेंगे, तो इसको हम बोलने वाले हैं, बहुत ध्यान से देखिएगा, ऑक्सीकरण। तो इसको हम क्या बोलने वाले हैं, तो भाई ऑक्सीडेशन। और एक और नाम इसका क्या होगा, तो आपने कहा सर ऑक्सीकरण। क्या होगा, तो आपने कहा सर ऑक्सीकरण, ऑक्सीकरण। चलो, ये पूरी कहानी हमने कक्षा दसवीं में देखी थी। कक्षा ग्यारहवीं में तो अपन ने इसको जो है ना ऐसे मतलब रगड़ दिया इस पूरे टॉपिक को, एक एक कहानी खोपड़ी के अंदर अपन सेट कर चुके हैं। चलो भाई, तो अपचयन के बारे में बात की, उपचयन के बारे में बात की, हमने कुछ एक कारकों के बारे में भी बात की जिनका या तो अपचयन होता है या फिर उपचयन होता है। मतलब इस चैप्टर के सेकेंड पार्ट में, सेकेंड टॉपिक में बेसिकली हमने जो है अवकारक के बारे में पढ़ा। जो अवकारक होता है इसी को हमने कहा था क्या, तो भाई अपचायक कहा था, बोलो यस सर, इसी को हमने अपचायक कहा था। और इंग्लिश में इसको अपन क्या कहते हैं, तो भाई रिड्यूसिंग एजेंट कहते हैं। क्या कहते हैं, तो आपने कहा सर रिड्यूसिंग एजेंट, बोलो यस सर। तो इसको हमने और क्या कहा, तो भैया रिड्यूसिंग एजेंट अपन ने इसको कहा था। साथ में यदि हम बात करेंगे तो दूसरा वाला जो टॉपिक हमने देखा था वो था हमारा ऑक्सीकारक, ऑक्सीकारक। तो ये सब एक प्रकार के क्या है भाई, अभिकारक है। और ऑक्सीकारक जो है वो क्या है, तो आपने कहा सर उपचायक है। और यदि ये उपचायक है तो इसका कुछ ना कुछ नाम होगा, तो भाई इसका एक मस्त वाला नाम है, दैट इज व्हाट, ऑक्सीकरण।
एजिंग एजेंट। मेरे ख्याल से ये दोनों कहानी आपको बढ़िया बढ़िया तरीके से क्लियर हुई और इस चैप्टर के सबसे हॉट टॉपिक को इसके बाद हमने पढ़ा, जो कि लास्ट क्लास में मैंने आप लोगों के लिए खत्म करवाया था, और उसका नाम क्या था भाई? उसका नाम जो था वो बड़ा तगड़ा था, ऑक्सीकरण संख्या। बस, तो इसका नाम क्या था, बहुत ध्यान से देखिएगा भाई, ऑक्सीकरण संख्या। ऑक्सीकरण संख्या, ऑक्सीकरण संख्या के बारे में हमने बहुत सारे क्वेश्चंस किए थे, बहुत सारे जो कॉन्सेप्ट्स हैं उसको अपने दिमाग के अंदर फिट किया था बहुत ही शानदार तरीके से। चलो, आपने कहा सर यहां तक तो अपन ने खूब बतिया लिया, सारी जो कहानी खोपड़ी के अंदर बढ़िया तरीके से सेट हो गई, राइट। और यदि आपको ऑक्सीकरण नंबर जो है, ठीक है, ऑक्सीकरण संख्या जो है, ऑक्सीडेशन नंबर जो है, यदि ये क्लियर हो गया तो आज की क्लास जो है वो वैसे ही बड़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि हम ये जानते हैं कि रेडॉक्स रिएक्शन हम तभी अच्छे से समझ सकते हैं जब अपने को क्या पता चलेगा कि भाई ऑक्सीकरण संख्या में परिवर्तन हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। ऑक्सीकरण संख्या में परिवर्तन हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है, हमें तभी पता चल पाएगा। बोलो यस सर। तो ऑक्सीकरण संख्या के बारे में हमने जो है बात कर ली थी पिछली क्लास में। यदि आपने वो वाला लेक्चर नहीं देखा है तो प्लीज आप जाकर देख लीजिएगा, क्योंकि बिना उसके आज की जो क्लास है वो पूरी तरीके से खोपड़ी में सेट नहीं होने वाली है। चलो भैया स्टार्ट करेंगे कहानी। तो ये सब कुछ अपन कंप्लीट कर चुके हैं। अब हम चलते हैं किसकी तरफ, रेडॉक्स रिएक्शन की आपकी जो प्रकार होते हैं उसकी तरफ। तो देखो पहली वाली, पता है आपको क्या फील होगा अगले कुछ समय तक? आपको यही फील होगा कि सर हम टेंथ क्लास पढ़ रहे हैं। बोलो यस सर। तो हमने क्या किया, हमने कहा भाई हम संयोजन या योग अभिक्रियाओं के बारे में बात करेंगे। मतलब ये कि हमारे पास जो अभिकारक होंगे वो दो या दो से ज्यादा होंगे और उत्पाद जो है वो एक प्रकार का होगा, एक नहीं होगा, एक प्रकार का होगा। कैसे एक प्रकार का होगा? तो हमने कहा भाई सुनो ना, दो Na लेते हैं और क्लोरीन लेते हैं, दोनों को मिला देते हैं। बोलो यस सर। चलो, तो मैंने कहा भैया संयोजन अभिक्रियाओं के बारे में हम बात करेंगे और ये कितने प्रकार की होगी? तो संयोजन अभिक्रिया तो एक ही प्रकार की होगी, पर यहां पर आपका जो अभिकारक है वो कम से कम दो होना चाहिए। संयोजन बोले तो मिलना, संयोजन बोले तो मिलना। बात समझ में आ गई। चलिए भैया संयोजन अभिक्रियाएं मतलब अभिकारक जो है वो कितने होंगे, कम से कम दो होंगे और उत्पाद जो है वो सिर्फ एक प्रकार का होगा। जैसे आपने कहा सोडियम क्लोरीन से मिलकर NaCl बनाएगा। चलो भाई मस्त वाली बात, ठीक। तो अब यदि इस अभिक्रिया को हम ध्यान से देखेंगे, ठीक है, तो हमें यह पता चलेगा कि भैया दो या दो से अधिक तत्व, यौगिकों के लिए आप नहीं ले सकते। यौगिकों के लिए कक्षा ग्यारहवीं की संयोजन अभिक्रिया जो है, राइट, कॉम्बिनेशन रिएक्शंस जो है, इसकी आप बात नहीं कर सकते हो। क्यों नहीं कर सकते हो बताऊंगा अभी, ठीक है, तो ध्यान से देखिएगा। तो भाई संयोजन अभिक्रियाओं में दो या दो से अधिक तत्वों के रासायनिक संयोजन के परिणाम स्वरूप एक यौगिक बनता है। वे रासायनिक अभिक्रियाएं जिसमें ऑक्सीजन भाग लेती है दहन कहलाती है। कुछ और भी बहुत सारी अभिक्रियाएं होती हैं जिसमें परमाणुओं का ऑक्सीकरण संख्या में परिवर्तन होता है और इनको अपन रेडॉक्स अभिक्रिया कहते हैं। पर उदाहरण के साथ समझना बहुत जरूरी है। तो मैंने कहा भैया सुनो, डेफिनेशन तो आप नोट ही कर लेंगे, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलो उदाहरण से समझते हैं इस कहानी को। हम जो है कहां से समझते हैं, तो आपने कहा सर उदाहरण से समझते हैं। एक काम करते हैं हम लोग, बहुत ध्यान से देखना, एक काम करते हैं, मेरे पास H2 है, आपने कहा हाँ जी सर, और यदि मेरे पास H2 है तो इसकी ऑक्सीकरण संख्या कितनी होगी, तो आपने कहा सर शून्य। कोई भी अकेला तत्व जो कि उदासीन अवस्था में पाया जाता है उसकी ऑक्सीकरण संख्या शून्य होती है। ऑक्सीजन की भी शून्य होगी रे बाबा, और दोनों को जब हम मिलाएंगे तो हमें मिलेगा H2O2। हमें कौन सी चीज मिलेगी, तो H2O2 मिलेगा। अब बहुत ध्यान से देखिएगा, यदि यहां पर आप हाइड्रोजन की ऑक्सीकरण संख्या के बारे में बात करेंगे तो वो कितनी होगी, प्लस वन। ये सब कुछ अपन पढ़ चुके हैं। और ऑक्सीजन की कितनी होगी, तो भाई माइनस वन होगी। अब हाइड्रोजन जो है उसकी प्लस वन हुई है, इसका मतलब ये हुआ कि इसमें क्या हुआ रे भैया, ऑक्सीकरण। क्या हुआ, आपने कहा सर इसमें जो है ऑक्सीकरण हो गया, क्योंकि क्या हो गया, आपने कहा सर ऑक्सीकरण हो गया, क्योंकि यहां पर ऑक्सीकरण संख्या जो थी उसमें क्या आ गया, तो भाई परिवर्तन आ गया। और ऑक्सीकरण संख्या जो थी वो कम से कैसी हुई, ज्यादा हुई। पहले कितनी थी, शून्य, अब कितनी हो गई, प्लस वन, मतलब ऑक्सीकरण संख्या में क्या आया भाई, इंक्रीमेंट आ गया। और जैसे ही ऑक्सीकरण संख्या में इंक्रीमेंट आया, हमने कहा यहां पर हुआ ऑक्सीकरण। आपने कहा सर ऑक्सीजन के भी बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं, ये तो और भी इंटरेस्टिंग है कि भाई ऑक्सीजन यहां से जो है ध्यान से देखेंगे अपचयन कर रहा है, क्योंकि पहले ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण संख्या तो शून्य थी, पर जैसे ही उसने हाइड्रोजन के साथ कनेक्शन किया अब उसकी जो ऑक्सीकरण संख्या है वो कितनी है, तो आप ध्यान से देखेंगे तो भाई माइनस वन है। संख्या कैसी है, तो भैया माइनस वन है, मतलब ऑक्सीकरण संख्या जो है ऋणात्मक हो गई। ऑक्सीकरण संख्या जो है वो कैसी हो गई, आपने कहा सर ऋणात्मक हो गई, मतलब ये कि एक ही रिएक्शन के अंदर ऑक्सीकरण भी हुआ, अपचयन भी हुआ, यह अभिक्रिया कैसी हो गई, रेडॉक्स। और कवि ने क्या नाम रखा है इसका, अपचयोपचय, जिसमें अपचयन भी हो रहा है उपचयन भी हो रहा है, इसको हमने क्या कहा, अपचयोपचय अभिक्रिया जो है वो हमने कह दिया। तो पहला उदाहरण बिल्कुल क्लियर है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। दूसरा लेते हैं, दूसरा उदाहरण आ जाओ। मैंने कहा भैया मैग्नीशियम लेते हैं यहां पे दो, और मैं कह रहा हूं भाई ऑक्सीजन भी यहां पर लेते हैं दो, और बना लेते हैं two M G O, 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 okay, तो बना लेते हैं two M G O. Again very interesting thing is given there, बहुत ध्यान से देखिएगा, वहां पर एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज दी गई है, और वो क्या है देखो, मैग्नीशियम बेचारा अकेला, आप कहोगे हाँ सर, तो मैग्नीशियम की ऑक्सीकरण संख्या कितनी, शून्य, ऑक्सीजन भी बेचारा अकेला, इसकी भी शून्य। पर यदि हम यौगिक की बात करें तो वहां पर मैग्नीशियम की ऑक्सीकरण संख्या कितनी, तो आपने कहा सर धन दो, धन दो, ऑक्सीजन की कितनी बाबू, तो माइनस दो। ये वाला जो दो यहां पर मैंने बनाया ना, इसको ध्यान में नहीं रखना है, ठीक है, ये सिर्फ आपके यौगिक की जो अणु है उसकी संख्या दी गई है, तो उस पर अपने को फोकस करने की जरूरत नहीं है। तो प्लस टू और क्या दिया गया है, तो आपने कहा सर माइनस टू जो है ना वो वहां पर दिया गया है। चलो भाई बड़ी ही इंटरेस्टिंग कहानी। तो एक तरफ यहां पर दिया गया है टू एम जी प्लस यहां पर दिया गया है O two, and that will turn into what, M G O. तो एम जी जो है प्लस टू है, ऑक्सीजन के लिए हो जाएगा माइनस टू। आपने कहा सर एकदम चकाचक मस्त वाली, एकदम ढिंचाक वाली बात है, राइट। हुआ क्या, अरे हुआ क्या, बहुत ध्यान से देखिएगा। मैग्नीशियम की यदि आप बात करेंगे तो मैग्नीशियम में ऑक्सीकरण हुआ, इसकी बात करेंगे तो इसमें क्या हुआ, तो भाई अपचयन हुआ। So again it's a kind of redox reaction. पर यहां पर क्या हो रहा है कि भाई दो आपके जो हैं, पर यहां पर क्या हो रहा है, बहुत ध्यान से देखिएगा, दो प्रकार के तत्व मिलकर सिर्फ एक प्रकार का उत्पाद बना रहे हैं, मतलब चीजें जुड़ रही हैं, चीजें क्या हो रही है भाई, जुड़ रही है। बात समझ में आई है, इसलिए हम इसको क्या बोलेंगे, हम इसको बोलेंगे आपकी कॉम्बिनेशन रिएक्शंस। ठीक, कुछ और उदाहरण अपने सामने, हम जितने चाहें उतने बना सकते हैं, पर याद रहे कि यहां पर एक तत्व जो है वही दूसरे तत्व से, मतलब तत्व ए जो है बेटा वो तत्व किससे जुड़ेगा, तो भाई बी से जुड़ेगा, और तब जाकर आपको एक यौगिक मिलेगा। क्या ये बात समझ में आई? यौगिक जिसमें एक से ज्यादा क्या होता है, तो भाई तत्व पाए जाते हैं, उसको अपन यौगिक कहते हैं। चलो, तो तत्व ए जो है वो तत्व बी से मिलकर निर्माण किसका करेगा, तो आपने कहा सर बहुत ही मस्त वाली बात, किसका करेगा निर्माण, तो एक यौगिक का। ठीक है, चलो, कोई दुख दर्द, कोई परेशानी, कोई आ, दर्द वाली बातें बिल्कुल नहीं। तो ये रेडॉक्स रिएक्शन का हमारा योग वाला भाग हो गया। हम एक काम करते हैं, एक एक्सपेरिमेंट करते हैं, ठीक है, सुनो कैसे क्या है। अब भाई टेंथ क्लास के बाद ही इलेवेंथ में आए हो, हाँ सर, टेंथ के बाद ही इलेवेंथ में आते हैं। कहने का मतलब ये कि टेंथ में भी आपने जब योग अभिक्रियाएं देखी थी तो वहां पर आपने ये वाला एग्जाम्पल देखा था। बहुत ध्यान से देखिएगा बेटा, वहां पर ना आपने ये वाला एग्जाम्पल देखा था। सवाल है, क्या यौगिकों की, की योग अभिक्रिया, अभिक्रिया रेडॉक्स होती है, यानी कि रेडॉक्स रिएक्शन होती है? इसके बारे में अपन थोड़ी बात कर लेते हैं कि भाई जो यौगिक हैं आपके, उनकी जो योग अभिक्रियाएं होती है, क्या वो रेडॉक्स रिएक्शन होती है? इसके बारे में अपन थोड़ी सी बात करेगा ही करेगा। चलो आ जाओ। तो मैंने कहा भैया एग्जाम्पल ले लेते हैं, बोलो यस सर। चलो मेरे पास यहां पर कैल्शियम ऑक्साइड है और इस कैल्शियम ऑक्साइड को हम मिला रहे हैं, थोड़ा बड़ा बनाते हैं बच्चे, ठीक है। चलो इसको अब हम मिला रहे हैं किसके साथ में, तो भाई एच टू ओ के साथ में मिला रहे हैं। तो जब दोनों को हम आपस में मिलाएंगे तो हमें क्या मिलेगा, तो C A O H twice. Balance है कि नहीं है ये बस देख लो, उधर भी यौगिक है, इधर भी यौगिक है, यहां पर भी दिया हुआ है। आपने कहा सर बैलेंस्ड है। फिर आप बोलोगे सर दो चीजें मिलकर एक बना रही है तो क्या ये योगात्मक अभिक्रिया है? तो बिल्कुल सही बात, ये एक प्रकार की आपको जो है योग अभिक्रिया है, कॉम्बिनेशन रिएक्शन है, पर यह रेडॉक्स रिएक्शन के अंतर्गत नहीं आती है। क्यों नहीं आती है उसके बारे में बात करते हैं। देखो भाई कैल्शियम जो है उसकी ऑक्सीकरण संख्या यहां पर धन दो, ऑक्सीजन की माइनस टू, यहां पर हाइड्रोजन की प्लस वन, ऑक्सीजन की माइनस टू। चलो अब यदि यहां पर हम कैल्शियम की देखेंगे तो भैया अभी भी ये प्लस टू है, ऑक्सीजन की अभी भी माइनस टू है, हाइड्रोजन की अभी भी प्लस वन है। अच्छा, तो बड़ी इंटरेस्टिंग बात हो गई कि ऑक्सीकरण संख्या यदि हमने देखी तो क्या कहीं परिवर्तन आया? तो आप कहेंगे सर देखिए कैल्शियम की पहले प्लस टू थी, बाद में भी प्लस टू है। अच्छा एक और चीज, कुछ हमारे जो रॉकस्टार टाइप के स्टूडेंट्स होंगे ना, जिन्होंने जस्ट इसी चैप्टर के इस टॉपिक में एंट्री मारी होगी ना, they are like कि ये कैसे लिखा सर आपने कि ऑक्सीकरण संख्या ऐसी होती है। पिछला वाला एपिसोड आपको बहुत बढ़िया तरीके से देखना पड़ेगा बाबू, बात समझ में आई, वहां पर सारी चीजें जो है मैंने कवर करवाई हुई हैं। चलिए भाई, तो ये आपका क्या हो जाएगा, तो ये आपका हो जाएगा C A O plus H two O and that will turn into what, calcium hydroxide, जो कि अपने आप में एक क्षार है। चलो तो यहां पर प्लस टू है, वहां पर भी प्लस टू है। अरे बाबा ऑक्सीजन दोनों जगह पर माइनस टू, वहां पर भी आपकी माइनस टू है। और यदि आप हाइड्रोजन की बात करेंगे तो यही हाइड्रोजन आपका यहां पर भी प्लस वन और यहां पर भी कितना दिया है, तो भाई प्लस वन दिया गया। So one thing is clear here कि किसी भी ऑक्सीकरण संख्या में कोई परिवर्तन नहीं आ रहा, मतलब ये योगात्मक अभिक्रिया तो है पर ये रेडॉक्स नहीं है। तो हम यहां पर लिखेंगे नो, अरे रुको माहौल बनाए भाई अभी तो, no redox अरे हिंदी में क्या कहवा है, बहुत ध्यान से देखिएगा, हिंदी में क्या कहेंगे, अप, अपच यो पचय। काहे से नाम रखते हो, रेडॉक्स ही रख देते हैं, नहीं बात समझ में आ गई। तो बड़े इंटरेस्टिंग कहानी कि यौगिकों के कारण यदि कोई योगात्मक अभिक्रिया होती है, एडिशन रिएक्शन होती है, कॉम्बिनेशन रिएक्शन होती है, then we don't call it redox अभिक्रिया। बात समझ में आ गई, क्योंकि किसी के भी ऑक्सीकरण संख्या में कोई भी परिवर्तन नहीं आ रहा है तो दुनिया की हर रिएक्शन रेडॉक्स रिएक्शन हो यह जरूरी नहीं है। बात समझ में आई। इसलिए मैंने आपसे कहा था कि रेडॉक्स रिएक्शन को सिर्फ आप एक टेक्निक से समझ सकते हो, और वो टेक्निक कौन सी है, ऑक्सीकरण संख्या। इसके अलावा आप रेडॉक्स रिएक्शन को समझ ही नहीं सकते। आप ऑक्सीजन के निकलने जुड़ने से आप समझ ही नहीं सकते, आप हाइड्रोजन के निकलने जुड़ने से नहीं समझ सकते, आप विद्युत धनात्मक या ऋणात्मक तत्व के जुड़ने निकलने से नहीं समझ सकते, आप इलेक्ट्रॉन के ट्रांसफर से भी नहीं समझ सकते, पर आप सिर्फ एक कॉन्सेप्ट से समझ सकते हो, एंड that is what कि क्या ऑक्सीकरण संख्या में परिवर्तन हुआ है। आपने कहा सर कौन परिवर्तन नहीं हुआ है, इसका मतलब ये चीज क्लियर हो गई कि ये आपकी रेडॉक्स रिएक्शन नहीं होगी। नहीं रे बाबा, नहीं रे बाबा, नहीं रे बाबा। तो आपने कहा सर अब हमारे एक बात बहुत बढ़िया तरीके से क्लियर हो गई, और वो बात क्या है बाबू, बहुत ध्यान से देखना, इसको मिटा दूँ। हम्म, तत्व मतलब ये कि सिर्फ तत्वों को ही हमें शामिल करना है। यौगिकों की जो आपकी संयोजन अभिक्रियाएँ होंगी इसको आप रेडॉक्स रिएक्शन कंसीडर नहीं करोगे। तो बस एक चीज क्लियर हो गई कि अब हम सिर्फ तत्व तत्व खेलेंगे। इसलिए आप ध्यान से देखेंगे तो मैंने सारे के सारे जो तत्व हैं वो यहां पर क्या कर लिए भाई, काउंट कर लिए। ठीक, चलो अब इसका ना जस्ट ऑपोजिट पे चलते हैं। यहां तो पैचअप हुआ था, बाबू सोना से मिलकर बाबू सोना मिल रहा था, बात समझ में। अब हम एक काम करेंगे, अब जो है हम ब्रेकअप करवाएँगे। मतलब ये कि मैं अब आपसे कह रहा हूं कि यदि कहीं पर CO2 जो है वो परिवर्तित हो रहा है C plus O two में, तो ये किस प्रकार की रिएक्शन होगी? तो आपने कहा सर ये रिएक्शन बताए कौन सी होगी, वियोजन अभिक्रिया। और इसके बारे में भी हमने कौन सी क्लास में पढ़ा था, तो भाई टेंथ क्लास में पढ़ा था। तो ये रिएक्शन जो है बबुआ वो कौन सी होगी बबुआ, तो आपने कहा सर इसको अपन ने टेंथ क्लास में पढ़ा था और ये हो जाएगी आपकी वियोजन अभिक्रिया। चलते हैं इसकी तरफ, डेफिनेशन लिखते हैं, एग्जाम्पल्स देखते हैं, माहौल बनाते हैं। ठीक है, आ जाइए। जैसा कि आपको नाम से ही पता चल रहा है कि यह संयोजन के जस्ट ऑपोजिट होती है और किसी यौगिक को आप गर्म करते हो या फिर विघटित करते हो या फिर इलेक्ट्रिसिटी देते हो तो दो या दो से अधिक घटक देता है, जिसमें कम से कम एक जो है तत्व के रूप में यदि होता है, देखो ये यहां पर खेल थोड़ा बदल बदल गया, कम से कम एक जो है किसके रूप में होना चाहिए भाई, तो तत्व के रूप में होना चाहिए। और इसको अपन क्या बोलेंगे, तो ये हमारी डिकम्पोजिशन रिएक्शन यानी कि वियोजन अभिक्रियाएं जो हैं वो होंगी। बहुत मस्त वाली बात। चलो भैया पहला और ये हो जाएगा आपका दूसरा। आपने कहा सर सोडियम हाइड्राइड उठाते हैं, इसका नाम क्या होगा बाबू, बहुत ही ध्यान से देखेंगे, सोडियम हाइड्राइड। और नीचे वाला क्या होगा, तो भैया आपका जल होगा, जल, ठीक है। चलो तो इधर उठा लें इसको, अच्छा अच्छा यहां पर उठाते हैं। तो मैंने कहा भैया मेरे पास तो है पानी, ठीक है, मस्त वाली बात। मेरे पास यहां पर जल दिया गया है, इसके दो अणु मेरे पास दिए गए हैं, और यदि इसको मैं स्प्लिट करता हूं, मतलब कि इस पर यदि मैं ऊष्मा देता हूं, ऊष्मीय वियोजन की अभी हम बात करते हैं, वियोजन वियोजन वियोजन, बात समझ में आ गई। तो यदि हम यहां पर वियोजन की बात करेंगे तो भाई अपने को क्या मिलेगा, टू एच टू मिलेगा, साथ में अपने को ओ टू मिलेगा। चलो भैया मस्त वाली बात। अब आप बोलेंगे सर फिर से आप वही करने वाले हैं, ऑक्सीकरण संख्या ऊपर लिखेंगे और फिर आप बताएंगे हमें कि ऑक्सीकरण संख्या में परिवर्तन हो रहा है कि नहीं हो रहा है। यदि परिवर्तन होगा तो रेडॉक्स होगी, नहीं होगा तो कोनो रेडॉक्स नहीं होगा। बिल्कुल सही बात, बिल्कुल मेरे सारे चुन्नू मुन्नू बच्चों ने बिल्कुल सही सुना। और भाई ये आपका प्लस वन हो गया, ये माइनस टू हो गया, अरे बाबा इसका यहां पर ये शून्य हो गया और इसका यहां पर ये शून्य हो गया। अरे दादा भाई ये तो आपका कम हुआ ऑक्सीकरण संख्या और ये तो आपकी ऑक्सीकरण संख्या ज्यादा हो गई। ऑक्सीकरण संख्या का बढ़ना जो है वो कहलाता है ऑक्सीकरण, ऑक्सी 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 ऑक्सीकरण। और ऑक्सीकरण संख्या का कम होना जो है वो कहलाता है अपचयन। तो एक ऐसी अभिक्रिया जिसमें आपका एक अभिकारक जो है भाई वो दो या उससे ज्यादा उत्पादों के रूप में टूट रहा है और यहां पर एक में आपका ऑक्सीकरण हो रहा है और दूसरा वाला जो है उसमें आपका क्या हो रहा है, तो आपने कहा सर क्या हो रहा है, अपचयन हो रहा है। तो एक में आपका ऑक्सीकरण हो रहा है, दूसरे वाले में अपचयन हो रहा है। भैया बड़ी इंटरेस्टिंग ये कहानी है, मतलब दोनों ने मिलाकर क्या बना लिया, रेडॉक्स। रे बाबा, तो ये कौन सी अभिक्रिया होगी, रेडॉक्स अभिक्रिया। और यदि हम अभिकारकों को ध्यान में रखेंगे, उत्पादकों को ध्यान में रखेंगे, तो उसको अपन क्या बोलेंगे, वियोजन अभिक्रिया। That's all. दूसरा उदाहरण लेते हैं, चलो आ जाओ। पहला तो ये था, हमने कहा भाई कैल्शियम कार्बोनेट है, थोड़ा बड़ा ले लेते हैं, ठीक है, कैल्शियम कार्बोनेट है। दूसरा उदाहरण, कैल्शियम कार्बोनेट यदि है तो इसको आप क्या बोलोगे? चूने का पत्थर, बोलो यस सर। संगमरमर, बोलो यस सर। लाइमस्टोन, बोलो यस सर। बहुत मजेदार बात, ये चूना नहीं है बाबू, ये है आपका चूने का पत्थर। चूना क्या होता है? CaO, ये है आपका चूने का पत्थर। हमने क्या किया, इसको दी ऊष्मा, हमने क्या दी, तो हमने दी भैया इसको ऊष्मा, मतलब हमने इसको ऊष्मा दे दी। सवाल पैदा होता है कि ये जो आपने इसको ऊष्मा दी है, इससे इस बेचारे के साथ होगा क्या? बहुत ध्यान से देखेंगे, कैल्शियम कार्बोनेट जो है बिल्कुल टूट कर बिखर जाएगा, CaO यानी कि आपका चूना और CO3 में। चलो भाई ठीक है जी। कैल्शियम की ऑक्सीकरण संख्या कितनी थी बाबू? तो बहुत ध्यान से देखिएगा, धन दो, कार्बन की कितनी थी तो प्लस फोर, ऑक्सीजन की थी माइनस टू। यहां पर हम देखते हैं कैल्शियम की थी प्लस टू, ऑक्सीजन की माइनस टू, कार्बन की प्लस फोर एंड ऑक्सीजन की, ऑक्सीजन की मतलब एक ऑक्सीजन की जो थी वो थी आपकी माइनस टू। क्या ये बात आपने कहा? हाँ जी सर। अब बताओ मेरे को, क्या किसी की ऑक्सीकरण संख्या में कोई परिवर्तन? आपने कहा सर कोनो परिवर्तन नहीं आया। इसका मतलब one thing is clear here कि ये रेडॉक्स नहीं हो सकती, मतलब दुनिया इधर की उधर हो जाए पर यदि ऑक्सीडेशन नंबर में, बहुत ध्यान से देखिएगा, मैं तो कह रहा हूं टैटू बनवा लो यहां पे, दुनिया इधर की उधर हो जाए पर यदि ऑक्सीकरण संख्या में कोनो परिवर्तन नहीं आया तो ये रिएक्शन आपकी रेडॉक्स हो ही नहीं सकती। खेल कैसा हो गया? खत्म। तो मैं इसको लिखूंगा no redox reaction, no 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 redox अभिक्रिया, अभिक्रिया, अभिक्रिया। तो ये कोई भी आपकी रेडॉक्स रिएक्शन नहीं होने वाली है क्योंकि ऑक्सीकरण संख्या में कोई परिवर्तन नहीं आया। तो आप इसको वियोजन तो बोलेंगे, वियोजन ये है बिल्कुल है, टेंथ क्लास में अपन ने इसके बारे में पढ़ा है, पर नो रेडॉक्स रिएक्शन, इसलिए इनका उदाहरण हम लेने वाले नहीं है। तो बड़े इंटरेस्टिंग कहानी कि यौगिक से जब तत्व आपको मिल जाएंगे, एग्जैक्टली हमने जो संयोजन अभिक्रियाएं देखी थी उसका जस्ट ऑपोजिट यदि होगा तो उसको अपन क्या बोलेंगे, बहुत ध्यान से देखेंगे बच्चे, वियोजन अभिक्रिया। चलो भाई, मामला एकदम चकाचक है, बात एकदम टकाटक है। चलो आ जाओ, ये दोनों उदाहरण आप देख सकते हैं। ऑक्सीकरण संख्या में परिवर्तन हो रहा है पर यहां पर आपको टूटने के बाद दोनों यौगिक नहीं मिल रहे, ठीक है, तत्व मिल रहे हैं। चलो वो तगड़ा वाला के एम एन ओ फोर लिया, उसको तोड़ दिया अपन ने, के एम एन ओ फोर लिया और उसको अपन ने क्या कर दिया, तोड़ दिया। अब ये वो उदाहरण है जिसमें आपको यौगिक भी मिल रहा है। आ जाओ देखते हैं भाई, ये वो उदाहरण है जिसमें आपको क्या मिल रहा है भाई, यौगिक भी मिल रहा है। पर मैं क्या कह रहा हूं, कम से कम एक तत्व का मिलना बहुत जरूरी है, कम से कम एक तत्व का मिलना बहुत जरूरी है। दोनों यौगिक नहीं मिल सकते। देखो ये सब यौगिक मिले पर ये दोनों आपको जो है वो क्या मिले, तो तत्व मिले। तो टू के एम एन ओ फोर की बात करते हैं अपन, आ जाओ, टू के एम के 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 M N O four, और इसको जो है हमने तोड़ दिया तो ये आपको मिल गया K two M N O four plus आपको क्या मिला, बहुत ध्यान से देखेंगे, M N O two plus आपको क्या मिला, तो आपने कहा सर ओ टू। चलो बहुत मस्त। अब यदि आप पोटेशियम का ऑक्सीकरण संख्या देखेंगे तो भैया ये प्लस वन है, एम एन का तो अपन निकाल सकते हैं। मैं फिर से कह रहा हूं प्लीज इसके पहले वाले जो टॉपिक्स हैं उसको जरूर आप देखिएगा, मैंने ऑक्सीकरण संख्या निकालना पूरा सिखाया आप लोगों को, बिना उसके नहीं आएगा। तो एमएन का आप निकालोगे तो कितना आएगा भाई, प्लस सेवन आएगा। ओ का ऑक्सीजन का कितना निकालोगे तो माइनस टू आ जाएगा। चलो यहां पर आ जाते हैं, पोटेशियम का कितना आएगा तो आपने कहा सर प्लस वन आएगा। ये बेस्ट एग्जाम्पल है ऑक्सीकरण संख्या को समझने के लिए। पर एमएन का यदि अपन निकालेंगे तो कितना आएगा भाई, plus two minus eight plus six, oxygen का तो माइनस टू ही आएगा। यहां पर एमएन का निकालेंगे तो प्लस फोर आ जाएगा और ऑक्सीजन जो है उसका कितना आएगा तो भाई शून्य आ जाएगा। यहां पर ऑक्सीजन का माइनस टू। अब कई बार जब मैं कहता हूं कि भाई रेडॉक्स अभिक्रिया हो रही है तो आपको लगता है सर सारे तत्वों में हो रही है क्या, तो नहीं, सारे तत्वों में परिवर्तन हो यह जरूरी नहीं है, बस एक बार आपका ऑक्सीकरण होना चाहिए और एक बार आपका जो है अपचयन होना चाहिए। तो एक बार ऑक्सीकरण हुआ क्या वो देख लेते हैं अपन, आ जाओ। ऑक्सीकरण एक बार, हाँ माइनस टू से भाई जो है जीरो में परिवर्तित हो गया, तो एक बार ऑक्सीकरण हो गया और एक बार या दो बार आप कह लें, कम से कम एक बार होना चाहिए, पर दो बार जो है आपका क्या हो गया अपचयन। इसको लिख देते हैं, चलो। तो अपचयन यहां पर अपने को कितनी बार मिला, तो भाई एक बार मिल गया। और यदि हम ऑक्सीकरण के बारे में बात करेंगे तो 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 वो भी एक बार हुआ। तो कम से कम एक बार होना जरूरी है, उसमें अपन रेडॉक्स रिएक्शन जो है उसको कंसीडर कर लेते हैं। मतलब बार बार नहीं हुआ तो भी यहां पर चलेगा। जैसे देखो पोटेशियम के साथ बहुत धोखा हुआ, पोटेशियम के ऑक्सीकरण संख्या में कोई भी परिवर्तन नहीं आया, इसका मतलब ये थोड़ी कि वो रेडॉक्स रिएक्शन नहीं होगी, बिल्कुल होगी भैया। बात समझ में आई। बस एक चीज आपको याद रखनी है बाबू, और वो बड़ी इंटरेस्टिंग है कि कुछ यौगिक मिल रहे हैं, मिलने दो, कोई दिक्कत नहीं, पर एक तत्व कम से कम चाहिए। यदि आपको तत्व नहीं मिलेगा, जैसा कि हमने इसके पहले वाले उदाहरण में देखा था, किधर गया रे बाबा, ये वाला, राइट, तो इस सिचुएशन में आपको रेडॉक्स रिएक्शन मिलने वाली बिल्कुल भी नहीं है। चलो ये वाली बात समझ में आ गई। उसके नीचे वाली बात तो और भी ज्यादा इंटरेस्टिंग है, उसको भी अपनी कॉपी में नोट करेंगे। बढ़ते हैं आगे, मजा आने वाला है। चलो चलिए, तो भैया आपने कहा सर अब इस रिएक्शन को तो हम देखकर ही बता देंगे। हमारे पास, अच्छा ये दूर दूर मैंने पता है क्यों लिखा है, वैसे तो ये के सी एल ओ थ्री है, पर मैंने कहा कि भाई इसको अपन दूर दूर लिख देते हैं। सवाल पैदा होता है काहे गुरुजी, बहुत ध्यान से देखिए ऐसा क्यों किया गया। देखो ताकि ऑक्सीकरण संख्या जो है वो आपको बढ़िया तरीके से दिख सके, ताकि ऑक्सीकरण संख्या जो है वो आपको बहुत बढ़िया तरीके से दिख सके। बहुत ध्यान से देखिएगा। तो पोटेशियम की प्लस वन, इधर भी प्लस वन, क्लोरीन की वहां पर कितनी है प्लस फाइव, क्लोरीन की कितनी है बहुत ध्यान से देखिएगा प्लस फाइव, और यहां पर क्लोरीन की कितनी है तो भैया माइनस वन, अरे दादा ऑक्सीजन की माइनस टू और ये यहां पर ऑक्सीजन की शून्य है रे दादा। इसका मतलब क्या हुआ भैया, एक चीज यहां पर क्लियर हो गई, बहुत ध्यान से सुनेंगे कि क्लोरीन की ऑक्सीकरण संख्या जो थी वो प्लस फाइव से कितनी हुई माइनस वन, यानी कि उसमें अपचयन हुआ। वहीं के वहीं यदि ऑक्सीजन की बात करोगे तो माइनस से शून्य हो गई। तो ऑक्सीकरण में, ऑक्सीजन में हो रहा है ऑक्सीकरण और क्लोरीन जो है उसमें क्या हो रहा है, तो आपने कहा सर अपचयन, तो ये भी एक रेडॉक्स रिएक्शन हो गई, खत्म। ठीक, चलिए भैया, तो बड़ी मस्त वाली ये कहानी थी, बहुत ध्यान से इसको आप देखिएगा। अब हम एक और बात कहते हैं कि सभी विघटन अभिक्रियाएं प्रकृति में रेडॉक्स अभिक्रिया नहीं होती है। बिल्कुल सही बात है, ये वाला उदाहरण क्या तगड़ा उदाहरण रे बाबा, ये वाला उदाहरण क्या तगड़ा उदाहरण है ये, ठीक है। चलो, तो सारी की सारी रेडॉक्स रिएक्शन जो है वो सारी की सारी विघटन अभिक्रियाएं जो है वो रेडॉक्स नहीं हो सकती। यदि आपको यहां पर तत्व की जगह यौगिक मिला, जैसा कि अभी हमने कैल्शियम कार्बोनेट को तोड़ा था, तो फिर वो रेडॉक्स रिएक्शन होने वाली बिल्कुल भी नहीं है। नोट किया जाए, बड़ी मस्त वाली ये कहानी है। चलो आ जाओ। तो आपने कहा सर उदाहरण ले लें, अरे भाई मैग्नीशियम कार्बोनेट को तोड़ा जा रहा है, बहुत ध्यान से देखेंगे, जैसे हमने कैल्शियम कार्बोनेट को तोड़ा था, जैसे हमने कैल्शियम कार्बोनेट को तोड़ा था वैसे ही उसके मौसी के बेटे मैग्नीशियम कार्बोनेट को जोड़ा जा, तोड़ा जा रहा है। और जब उसको तोड़ा तब हमें मैग्नीशियम ऑक्साइड मिला, तब हमें जो है CO2 यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड मिला। तो ये वियोजन या अपघटन अभिक्रिया तो है, पर ये रेडॉक्स अभिक्रिया बिल्कुल भी नहीं है। और क्यों नहीं है भाई, बड़ी इंटरेस्टिंग बात, there will be no change in oxidation number, there will be no change in oxidation number. भैया ऑक्सीकरण संख्या में कोनो परिवर्तन नहीं हो रहा है, इसका मतलब एक बात क्लियर हो गई कि ये रेडॉक्स अभिक्रिया नहीं होगी। ठीक, तो सिर्फ मैं आपसे कह रहा हूं, सिर्फ एक तरीका है, सिर्फ एक तरीका है जिससे आप ये बता सकते हो कि कोई रिएक्शन जो है वो रेडॉक्स है कि नहीं है, और वो है आपका ऑक्सीकरण संख्या। बाकी की जो पांच डेफिनेशन है ना, बाकी की जो पांच है ना, ऑक्सीजन का जुड़ना, हाइड्रोजन का बाहर निकलना, ऋणात्मक तत्व का जुड़ना, धनात्मक का बाहर निकलना, इलेक्ट्रॉन का आदान प्रदान, राइट, इनसे कुछ नहीं होने वाला। सबसे इंपॉर्टेंट है ऑक्सीकरण अवस्था में परिवर्तन हो रहा है तो रेडॉक्स, नहीं हो रहा है तो नहीं।
न्यूटन चाचा का इसको आप छठवां नियम मान लीजिए, चौथा और पांचवा मैंने आपको और बताया हुआ है, राइट। आप इसको बिल्कुल अपने दिमाग में फिट कर लो, यदि ऑक्सीकरण संख्या में कोई परिवर्तन नहीं हुआ तो बस नहीं हुआ, वो रेडॉक्स अभिक्रिया नहीं हो सकती। चलो भाई, बड़ी मस्त वाली ये बातें हैं, राइट। बहुत ध्यान से देखिएगा, बहुत ध्यान से देखिएगा, जिस बारे में हम बात कर रहे हैं वही चीज यहां पर दी गई है, ठीक है। चलो अब आप मुझे बताने वाले हो कि सर ये नीचे रिएक्शंस दी गई है, इनमें से किसमें किसमें रेडॉक्स अभिक्रिया होगी और किसमें नहीं होगी। कुछ उदाहरण लेते हैं, आ जाओ। हम्म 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 टू एन ए प्लस ठीक है, टू बी आर टू, और ये बना रहा है टू एन ए बी आर. आप मुझे बताएंगे। दूसरा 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 बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग, क्या ले लें, हाँ नहीं, CaO plus CO2 and that will turn into what, CaCO3। तीसरा 2HCl और ये परिवर्तित हो रहा है H2 में और Cl2 में। और चौथा ये वाला, और चौथा जो है ZnO plus C and this will turn into what, Zn plus CO, right. इन चारों में से आपको मुझे बताना है कि कहां पर रेडॉक्स अभिक्रिया है और कहां पर रेडॉक्स अभिक्रिया नहीं है, ठीक है। चलो, बहुत ज्यादा मस्त वाली ये कहानी है, बहुत ज्यादा मस्त वाली ये कहानी है। इसके बाद हम बात करने वाले हैं भाई विस्थापन अभिक्रिया। ये तो अपनी फेवरेट थी क्लास टेंथ में। क्लास टेंथ में जैसे ही आपने देखा, बात समझ में आ रही है, जैसे ही आपने देखा कि सक्रियता श्रेणी जैसा कुछ होता है तो ये तो अपनी फेवरेट थी। विस्थापन अभिक्रिया क्या होती है कि भैया ज्यादा क्रियाशील तत्व जो होता है, ज्यादा क्रियाशील जो तत्व होता है वो कम क्रियाशील तत्व को क्या करता है भाई, बाहर की तरफ कर देता है, और ऐसी रिएक्शंस को अपन विस्थापन अभिक्रिया कहते हैं, ठीक है। उदाहरण लेते हैं इसका अपन डेली लाइफ वाला, आ जाओ, बहुत ध्यान से देखिएगा। उदाहरण अपन इसका लेते हैं डेली लाइफ वाला, बहुत मस्त वाला उदाहरण लेते हैं, आ जाओ भैया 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 सुनो, ठीक है। इसका नाम है सोनू, इसका नाम है मोनू, ये दोनों बहुत अच्छे दोस्त हैं, और यह है हमारा टोनू, नहीं इसको अपन पप्पू बोलेंगे, पप्पू।
एक था हमारे पास सोनू, एक था उसका दोस्त मोनू, दोनों बढ़िया जो थे आपस में कैसे थे? तो भाई दोस्त थे, दोस्त थे, ठीक है। चलो जिगरी दोस्त थे तो एक को बाबू बना लो, एक को सोना बना लो, एक को जादू बना लो, एक को टोना बना लो, क्या फर्क पड़ता है। आ जाओ। तो मैं कह रहा हूं मेरे पास एक था सोनू, एक था मोनू, दोनों की अच्छी वाली दोस्ती थी। मतलब ये क्या हो गया बच्चे, ये एक प्रकार का यौगिक हो गया। और पप्पू जो है क्योंकि वो अकेला है तो वो एक प्रकार का तत्व हो गया। बहुत ही ध्यान से देखेंगे, बहुत चकाचक वाली कहानी है। तो मैं कह रहा हूं भैया सोनू और मोनू जो है आपस में कनेक्टेड थे क्योंकि दो अलग अलग प्रकार के तत्व जो है आपस में कनेक्टेड है। We must call it compound, यानी कि यौगिक। और इस यौगिक से फिर मिलता है कौन, एक तत्व जिसका नाम क्या है, पप्पू। पप्पू नाम वाले बड़े खतरनाक, बात समझ में, पप्पू जो है बड़ा खतरनाक, पप्पू की सक्रियता ज्यादा है, ठीक है, तो उसको भी अपन ने लिख दिया। हमने कहा भैया पप्पू की सक्रियता कैसी है, तो आपने कहा सर ज्यादा है। सक्रियता कैसी है, तो आपने कहा सर ज्यादा है। चलो पप्पू की सक्रियता कैसी है, तो बहुत ध्यान से देखिएगा भाई ज्यादा है। तो पप्पू ने क्या किया, बहुत ध्यान से देखिएगा, सोनू के साथ बहुत गड़बड़ होने वाला है। पप्पू ने क्या किया, सोनू को विस्थापित कर दिया। सोनू की सक्रियता कम थी, पप्पू ने सोनू को विस्थापित कर दिया, राइट, बोला यस सर, और खुद उसकी जगह जाकर कनेक्ट हो गया। चलो तो ये था हमारा पप्पू, बोलो यस सर। उसके पड़ोस में आ गया यहां पर आपका मोनू, बोलो यस सर। और भैया ये यहां पर आपका बेचारा, क्या नाम है इसका, सोनू आ गया। अरे दादा, तो ये हो गया आपका पप्पू, बोलो यस सर। उसके पड़ोस में कौन है, तो आप कहेंगे सर मोनू है, मोनू, मोनू है सर, और मोनू मोनू मोनू, और ये जो सोनू है ना, ये यहां से दूर हो गया। क्या मेरी बात, आपने कहा हाँ जी सर। अब एक नया यौगिक मिला आपको, क्या मिला, तो नया यौगिक मिला। मैं न्यू क्यों लिख रहा हूं, ठीक है, बात समझ में आई। तो यहां से एक नया क्या मिला भाई, यौगिक मिला। यहां से एक नया यौगिक मिला और जो तत्व था वो बेचारा अलग हो गया। तो हम ये कहेंगे कि जो ज्यादा सक्रिय आपका तत्व था उसने कम सक्रिय वाले तत्व को क्या कर दिया भाई, विस्थापित कर दिया। मतलब इस रिएक्शन का नाम क्या होगा, बहुत ध्यान से देखेंगे मेरे सारे चुन्नू मुन्नू स्टूडेंट्स, बेटा इसका नाम होगा विस्थापन अभिक्रिया। इसका नाम क्या होगा, तो आपने कहा सर विस्थापन। इसका नाम क्या होगा, तो आपने कहा सर विस्थापन अभिक्रिया जो है इसका क्या होगा, तो नाम होगा। चकाचक वाली बातें भाई, विस्थापन अभिक्रिया जो है इसका क्या होगा, तो आपने कहा सर नाम होगा। चलो भाई मस्त वाली बात है, राइट। अब उदाहरण से कैसे समझे, ये तो ठीक है भाई बात कर ली अपन लोगों ने। तो उदाहरण से समझने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें जो है एक तगड़ा वाला एग्जाम्पल लेना पड़ेगा। आ जाओ, तो मैंने कहा भैया सुनो, CuSO4 है अपन के पास, और इस CuSO4 से मिल कौन रहा है? तो आपने कहा सर Zn मिल रहा है, कछु तो हो रहा होगा ना। एक मिनट, अरे भाई बहुत मस्त मजेदार वाली बात है। मैं कह रहा हूं जिंक जो है वो ज्यादा क्रियाशील है as compare to what, copper. Zinc जो है उसकी क्रियाशीलता, सक्रियता जो है वो ज्यादा है एज कंपेयर टू व्हाट आपका जो तांबा है यानी कि कॉपर है उसके साथ में। तो जस्ता जो रहेगा, जिंक जो रहेगा वो कॉपर को एक तरफ कर देगा, राइट, और खुद जाकर कनेक्ट हो जाएगा किसके साथ में, तो भाई सल्फेट आयन जो था आपका इसके साथ में, साथ में यहां पर आपको Cu जो है वो मिल जाएगा। चलो, तो ऐसी अभिक्रिया जो होती है बेसिकली जिसमें आपका एक तत्व जिसकी सक्रियता ज्यादा है वो उस तत्व को बाहर निकाल देता है जिसकी जो सक्रियता है वो कम है। तो ऐसी ही रिएक्शन को अपन क्या कहते हैं, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, और वही डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन आपकी है विस्थापन अभिक्रिया। क्या ये बात आपने कहा हां जी सर, तो ये कहलाएगी आपकी विस्थापन अभिक्रिया। खत्म खेल। चलो, तो भाई ये हो गई आपकी विस्थापन अभिक्रिया। इसको अपन ने टेंथ में पढ़ा था, ये अपनी फेवरेट हुआ करती थी क्योंकि अपन ने यहां पर सक्रियता श्रेणी पढ़ी थी। याद करो, potassium, sodium, calcium, magnesium, calcium, iron, aluminium, hydrogen, copper, silver, gold और लास्ट में आपका प्लेटिनम था। कुछ एक मिस हो गया हो तो बीच में ऐड कर देना आप, ठीक है। चलो डन। तो यदि हम ऑक्सीकरण संख्या के बारे में अब हम बात करें तो बहुत ध्यान से आप देखेंगे भाई सबसे मजेदार तो वही बात। तो कॉपर की ऑक्सीकरण संख्या यहां पर प्लस टू थी, सल्फर की यहां पर प्लस सिक्स थी, ऑक्सीजन की माइनस टू थी, जिंक, जिंक की आपकी शून्य थी, यहां पर जिंक की प्लस टू हो गई, सल्फर की तो अभी भी प्लस सिक्स है, ऑक्सीजन में कोई परिवर्तन नहीं, और कॉपर की आपकी शून्य। तो बेटे आप ध्यान से यदि देखेंगे then you will come to know कि भाई कॉपर आपका जो है किधर गया, पहले जिंक का बना देते हैं। देखो इसमें ऑक्सीकरण संख्या बड़ी है, इंक्रीज है। इसमें जो ऑक्सीकरण संख्या है वो कैसी आपकी इंक्रीज है, और ये यहां पर जो है कैसी हुई, तो भाई डिक्रीज हुई। मतलब एक ऐसी रिएक्शन हुई जिसमें एक तत्व की ऑक्सीकरण संख्या बढ़ गई, दूसरे वाले की जो है कम हो गई। इसी को अपन क्या बोलेंगे, तो भाई रेडॉक्स रिएक्शन तो है ही है, रेडॉक्स तो है, पर साथ में कैसी है, विस्थापन है। तो ये जो विस्थापन अभिक्रिया होती है, संयोजन अभिक्रिया होती है, वियोजन अभिक्रिया होती है, ये हम अभिकारक और उत्पाद को ध्यान में रखकर बनाते हैं। वहीं के वहीं यदि हम रेडॉक्स अभिक्रिया की बात करें तो हम ऑक्सीकरण संख्या में चेंज हो रहा है कि नहीं हो रहा है, इस चीज को ध्यान में रखकर बनाते हैं। बात हो गई खत्म। चलो, तो प्रत्येक विस्थापन अभिक्रिया जो है वो आपकी क्या होगी, हमेशा से ही रेडॉक्स अभिक्रिया होगी, क्योंकि विस्थापन अभिक्रिया जो होगी उसमें तत्व और यौगिक आपस में मिलेंगे और एक नया तो यौगिक मिलेगा और एक पुराना तत्व मिलेगा। उसको भी लिख दो आप, पुराना तत्व बेचारा कॉपर। बात समझ में आ गई, नोट किया जाए, नोट किया जाए, नोट किया जाए, नोट किया जाए। चलो आ जाओ, ठीक। तो ये उदाहरण आप ले सकते हो, हमारे पास बहुत सारे इसके एग्जांपल है कि भाई FeSO4 जो था उससे जिंक मिला, ZnSO4 मिल गया, Fe मिल गया, MgO के साथ 2Na मिला, सोडियम ने मैग्नीशियम को हटा दिया और खुद कनेक्ट हो गया। बात समझ में आ गई, बोले यस सर, खत्म खेल। तो इस तरीके से अपने नोट कर लिया जाए, धातु विस्थापन अभिक्रिया थी। तो जैसे एक धातु दूसरी धातु को क्या करता है भाई, विस्थापित कर देता है, ऑन द सेम वे एक अधातु जो है राइट वो भी दूसरे को विस्थापित कर सकती है। आ जाओ, अधातु विस्थापन अभिक्रिया, जिसमें क्या होगा कि धातुएं जो होती हैं वो किसी अधातु को या हाइड्रोजन गैस जो है इसको क्या कर देती है भाई, आपकी विस्थापित कर देती है। तो यहां पर आपकी ध्यान से देखिएगा, जो धातुएं होती हैं जो कि सक्रिय ज्यादा होती हैं वो कुछ एक अधातुओं को क्या करती है भाई, विस्थापित कर देती है। जैसे आप ध्यान से देखो, Zn के साथ में जब हमने 2HCl की रिएक्शन करवाई थी तो क्या मिला था, तो ZnCl2 मिला था, साथ में आपको क्या मिला था, तो आपने कहा सर H2 मिला था, और साथ में आपको क्या मिला था, तो भाई H2 मिला था। तो ये रिएक्शन आपकी जो होगी, बहुत ध्यान से देखिएगा, ये कैसी होगी आपकी डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होगी। जिंक ने टारगेट किया क्लोरीन को और हाइड्रोजन गैस जो है वो कैसी हो गई थी, तो भाई बाहर निकल गई थी। तो ये कैसी हो गई थी, बहुत ध्यान से देखिएगा भाई, बाहर निकल गई थी। ये सारे एग्जाम्पल्स मुझे आपके दिमाग के अंदर, कॉपी के अंदर बहुत बढ़िया तरीके से सेट चाहिए। इसके बाद अपन थोड़ा और आगे बढ़ते हैं, ठीक है, और एक मस्त वाले, अच्छा ठीक है, कुछ और उदाहरण है वो भी देख लो। इंटरेस्टिंग कहानी, सारे के सारे एग्जांपल्स एनसीईआरटी किताब के हैं, मतलब ये परीक्षा में पूछे जा सकते हैं, बी रेडी फॉर दैट, ठीक है। इसके बाद हम बात करने वाले हैं किसके बारे में, कुछ और धातुओं के बारे में। और भैया ये रिएक्शन टेंथ क्लास से ली गई है, जिसमें आपकी धातुएं जो हैं वो अम्लों के साथ में रिएक्शन करती हैं और अम्ल आपके तनु होने चाहिए और वहां से हाइड्रोजन गैस जो है उसको बाहर कर देती है। तो आप प्रत्येक रिएक्शन में देख सकते हो कि जो ऑक्सीकरण संख्या है, आप प्रत्येक रिएक्शन में देख सकते हो कि जो ऑक्सीकरण संख्या है उसमें परिवर्तन हो रहा है रिएक्शन के दौरान। आप इतना नोट कीजिए। इसके बाद एक मस्त बात बताते हैं और बढ़ते हैं आगे। हरिया, ठीक है, चलिए भैया, तो इसके बाद एक मस्त वाला जो टॉपिक है वो हम पढ़ने जा रहे हैं, जिसको हम बोलते हैं भाई डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन। और बहुत ध्यान से देखेंगे, ये जो टॉपिक है ना, ठीक है, ये टॉपिक मैं फिर से लिख रहा हूं भाई, ये टॉपिक टीचर्स का ये टॉपिक टीचर्स का पहला प्यार है। आप बोलेंगे सर पहला प्यार है बोले तो मतलब इस टॉपिक को ये भूलते ही नहीं है। जितने भी टीचर्स हैं उन सबका पहला प्यार है भैया ये टॉपिक, जिसको हम बोलते हैं क्या, असमानुपातन अभिक्रियाएं, यानी कि डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन। और ये टॉपिक जो है किसी भी टीचर का क्या है तो भाई पहला प्यार है। और पहला प्यार है मतलब इसको ये कभी नहीं भूलने वाले हैं, यहां से ये लोग क्वेश्चन देंगे ही देंगे। So be ready for that. बड़ा सिंपल है, मैं क्या कह रहा हूं, ये जो है बड़ा सिंपल है। एक बार इसकी डेफिनेशन देखते हैं, फिर इस कहानी को दिमाग के अंदर सेट करते हैं। कॉम्पिटिटिव एग्जाम में यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है, so be ready for that. चलो भाई, ये ऐसी अभिक्रियाएं होती हैं राइट, जिसमें <clears throat> देखो रेडॉक्स है तो ऑक्सीकरण और अपचयन तो दोनों होगा, ये बात तो आप मानते हो, बोलो यस सर। तो भाई ये ऐसी अभिक्रियाएं होती हैं जिसमें किसी एक तत्व की, जिसमें कोई एक तत्व, ऐसी अभिक्रियाएं जिसमें कोई एक तत्व का ऑक्सीकरण भी होता है और अपचयन भी होता है, ऑक्सीकरण भी होता है और भैया अपचयन भी होता है, मतलब ऑक्सीडेशन भी होता है और आपका रिडक्शन भी होता है। ऐसी अभिक्रिया जिसमें एक ही तत्व का ऑक्सीडेशन भी होगा और रिडक्शन भी होगा, तो वही लिखा हुआ है कि इसमें किसी एक तत्व का ऑक्सीकरण भी होता है, यानी कि ऑक्सीकरण संख्या बढ़ जाती है, और अपचयित भी होता है, यानी कि ऑक्सीकरण संख्या घट जाती है। और इसका तात्पर्य है कि तत्व में कम से कम तीन भिन्न भिन्न ऑक्सीकरण अवस्थाएं होनी चाहिए। एक तो अभिकारक की, बोलो यस सर, फिर अभिकारक की जो ऑक्सीकरण संख्या है उस तत्व की वो कम भी होगी और ज्यादा भी होगी, तो तीन अलग-अलग आपको ऑक्सीकरण संख्या मिलेंगी। पर मैं कह रहा हूं यार इसके बारे में कितना भी डिस्कस कर लो, टीचर्स का ये पहला प्यार ऐसे समझ में नहीं आएगा। प्यार कैसे समझ में आता है, एग्जाम्पल लेकर अपन एक बहुत तगड़ा वाला एग्जाम्पल लेंगे, बहुत ध्यान से देखिएगा। ये रहा वो, किधर गया, ये भी पॉइंट छोड़ो, ये रहा रे बाबा टू एच टू ओ टू और ये दे रहा है टू एच टू और ओ टू। रुको, इसको अपन सेपरेट बना लेते हैं। मैं क्या कह रहा हूं, बहुत ही ध्यान से सुनेंगे भाई। टू एच टू ओ टू जो है वो यहां पर दिया गया है, इसको आप तोड़ोगे and that is what two H two, और साथ में आपको जो है क्या मिलेगा, तो भैया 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 बहुत मजेदार बात, ओ टू मिलेगा। ठीक है, अब यहां पर ध्यान से देखना होगा क्या, पूरा खेल ऑक्सीकरण संख्या का है और वो चीज तो आपको पता ही है ना। तो हाइड्रोजन की ऑक्सीकरण संख्या तो बाबू प्लस वन है, पर ऑक्सीजन की कितनी है, तो आपने कहा सर माइनस वन है, माइनस टू नहीं। एच टू ओ टू में कितनी होती है भाई, माइनस वन होती है। कितनी होती है, तो आपने कहा सर माइनस वन होती है। अब यदि हम ध्यान से देखेंगे तो ये माइनस वन यहां पर कितनी है, देखो हाइड्रोजन की प्लस वन है पर ऑक्सीजन की माइनस टू है और यहां पर ये शून्य है। माइनस वन यहां पर कैसी हुई, बढ़ गई।
कोई चीज पहले नेगेटिव वन थी, अब वो कितनी हो गई, जीरो हो गई, तो बढ़ गई। बढ़ गई मतलब क्या हुआ, ऑक्सीकरण हुआ। क्या हुआ भैया, ऑक्सीकरण हुआ। ध्यान से देखोगे क्या हुआ, ऑक्सीकरण नहीं ऑक्सीकरण हुआ। क्या हुआ, ऑक्सीकरण नहीं ऑक्सीकरण हुआ। ऑक्सीकरण संख्या जो थी वो माइनस वन से कितनी हो गई भाई, जीरो हो गई। दूसरी यदि हम बात करते हैं तो भैया कैसी हो गई, कम हो गई। देखो कम मतलब कि क्या हुआ, तो भैया अपचयन हुआ। अरे बाबा, मतलब एक ही अभिकारक जब उत्पाद में परिवर्तित हो रहा है, राइट, तो एक तत्व ऐसा है जिसको हम ऑक्सीजन बोल रहे हैं, इसकी ऑक्सीकरण संख्या एक बार भैया बढ़ रही है और दूसरी बार बाबू कम हो रही है। इतनी सी कहानी, एक ही तत्व की किसी रिएक्शन में रिएक्शन होने के बाद ऑक्सीकरण संख्या का कम भी होना और ज्यादा होना, यह आपका क्या कहलाएगा, तो भाई ये कहलाएगा आपका क्या था, डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन, या फिर समूह सम अनुपातन अभिक्रिया, या फिर रेडॉक्स अभिक्रिया। तो एक तत्व का भी यदि ऑक्सीकरण और अपचयन हो रहा है तो उसको भी हम रेडॉक्स अभिक्रिया में शामिल करेंगे। बड़ा इंटरेस्टिंग ये कॉन्सेप्ट है, यहां से क्वेश्चन पूछे ही पूछे जाते हैं। बात समझ में आ गई, बोले यस सर, नोट किया जाए। चलो एक और उदाहरण लें, क्या क्या कहते हो, ले लेते हैं। जब मैं इलेवेंथ में था तब इस वाले उदाहरण पे मेरा ध्यान गया था, और उदाहरण है three H two, sorry four H three P O four, यही था four H three P O three, and this will turn into what, three H three P O four plus यहां पर अपने को मिल रहा था पी एच थ्री। मेरे ख्याल से यही वो उदाहरण है, राइट। तो बहुत ध्यान से देखिएगा भाई, यहां पर यदि हम फास्फोरस के ऑक्सीकरण संख्या की बात करते हैं, यहां पर यदि हम फास्फोरस के ऑक्सीकरण संख्या की बात करते हैं तो भाई यहां पर कितना है, तो आपने कहा सर यहां पर हो जाएगा आपका कितना, तो भाई कितना हो जाएगा, प्लस थ्री हो जाएगा क्या। देखो हाइड्रोजन जो है वो तीन है ये आपका, तो भाई ये कितना हो गया आपका, प्लस थ्री हो गया। बेटा बहुत ध्यान से देखेंगे, यदि यहां पर फास्फोरस की ऑक्सीकरण संख्या है तो प्लस थ्री है, रिएक्शन पहले से बैलेंस है, बोलो यस सर, ठीक है, तो प्लस थ्री है, ठीक है। हाइड्रोजन की प्लस वन है, उसको अपने को लिखना नहीं है, ऑक्सीजन की माइनस टू है वो लिखना नहीं है, वो वही रहेगी। यहां पर भी हाइड्रोजन प्लस वन है, नहीं लिखना है, पर यदि आप फास्फोरस की बात करेंगे that is given by what, plus five. और किसी भी कंपाउंड यानी कि यौगिक को देख के उसके तत्व की ऑक्सीकरण संख्या डायरेक्टली कैसे बताते हैं, इसकी अपन ने की है बहुत सारी प्रैक्टिस। चलो, तो ये प्लस थ्री है और वो कितना है, प्लस फाइव है, बोलो यस सर। यहां कितना है भैया, माइनस थ्री, इसका कितना है, प्लस वन। मतलब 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 खेल हो चुका है। एक बार ऑक्सीकरण संख्या बढ़ चुकी है, बहुत ध्यान से देखेंगे बाबू, और एक बार ऑक्सीकरण संख्या जो है वो कम हो चुकी है।
एक बार ऑक्सीकरण संख्या जो है वो बढ़ चुकी है, बहुत ध्यान से देखिएगा, और एक बार ऑक्सीकरण संख्या जो है वो कैसी हो चुकी है, तो भाई कम हो चुकी है। वहां पर प्लस थ्री से प्लस फाइव हुई, यानी कि ऑक्सीकरण हुआ। मैं सिर्फ ओ लिख देता हूं, ठीक है, या उपचयन लिख देता हूं। और एक बार जो है प्लस थ्री से माइनस थ्री हो गया, अरे दादा अपचयन हुआ रे बाबा, राइट। तो एक ही तत्व की ऑक्सीकरण संख्या बढ़ भी गई और कम भी हो गई। क्या बोलेंगे? डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन, सम अनुपातन अभिक्रिया। नोट किया जाए कॉपी में। मामला खल्लास। चलो भाई, तो मामला जो है वो एकदम मस्त तरीके से कैसा हो चुका है, खल्लास हो चुका है। और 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 कुछ उदाहरण है क्या? चलो लपेट दिया अपन ने पूरा कहानी, ठीक। तो तीन प्रकार की होगी तत्व की समान ऑक्सीकरण अवस्था, ठीक है, ऑक्सीकरण के बाद और अपचयन के बाद। तो ऑक्सीकरण अपचयन दोनों हो रहा है। एक और उदाहरण लेंगे, ये लो, ये लो, P4 plus 3OH plus 3H2O gives what? PS3 plus H2PO2। यहां पर भी यदि आप फास्फोरस के ऑक्सीकरण संख्या की बात करोगे तो यहां पर माइनस थ्री है और भैया यहां पर प्लस ऑफ वन है, राइट। तो एक बार कम हुई और एक बार ज्यादा हुई, मतलब दोनों चीजें हुई यहां पर, इसीलिए हम इसको बोलेंगे डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन, राइट। बोलो yes sir, yes sir, yes sir, yes sir, yes sir. Chlorine को भी जब आपने OH माइनस आयन के साथ में रिएक्ट करवाया तो आपको क्या मिला? तो भाई देखो ClO नेगेटिव मिला और Cl। जितने यहां पर एग्जांपल्स मैं दे रहा हूं ना, ये सारे के सारे कॉपी में बहुत मस्त तरीके से नोट करना है, यही सब एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, गिने चुने घिसे पिटे एग्जाम्पल है, बात समझ में बार बार वही आते हैं। चलो तो ये बहुत मस्त वाली बात हो गई, ठीक है जी। चलिए जी, चलिए। और ये क्लोरीन के विरंजन की, विरंजन पता है क्या होता है? ब्लीच करवाना। बहुत सारे लोग जो रहते हैं वो टैलेंट के नाम पे क्या करते हैं भाई, अपने बालों को ब्लीच करवा लेते हैं, तो मेरे तो है ही नहीं। बहुत सारे लोग जो ये रील वील बनाने वाले हैं वो ब्लीच करवा लेते हैं, फिर ऐसे रंग बिरंगे तोता मैना बन के घूमते हैं, उनको लगता है बड़े टैलेंटेड आदमी है, बात समझ में आ रही है, तो ब्लीच करवा लेते हैं। बहुत ध्यान से देखिएगा, तो ये ब्लीचिंग वाली रिएक्शन है, तो ये दो जगह पर काम पे आएगी। बहुत ध्यान से देखेंगे भाई, ये दो जगह पर काम पे आने वाली है। मैं क्या कह रहा हूं, इसको नोट तो करो, फिर बढ़ते हैं आगे। हरी अप। चलिए नोट आपने कर लिया, रिएक्शन बड़ी इंपॉर्टेंट है। हम एक मस्त वाली बात और करेंगे कि जो भी आपकी डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन है, जिसको अपन असमानुपातन अभिक्रिया कहते हैं, ये बेसिकली आपकी स्व ऑक्सीकरण अभिक्रियाएं भी कहलाती हैं। ये बेसिकली आपकी जो स्व ऑक्सीकरण संख्याएं हैं वो भी रिएक्शन जो है वो भी कहलाती हैं। बहुत ध्यान से देखिएगा, थोड़ा और आगे हम लोग बढ़ते हैं, ठीक है। अब सवाल पूछा गया है कि जितने भी आयन यहां पर दिए गए हैं इनमें असमानुपातन जो है वो किस प्रकार से होगा। मतलब ये कि आपका जो भी अभिकारक दिया गया है जब वो उत्पाद में परिवर्तित होगा तो ऑक्सीकरण संख्या में कैसे उतार चढ़ाव होंगे, मतलब ऑक्सीकरण और अपचयन जो है वो कैसे होगा, इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। चलो देखो, <clears throat> इस जगह पर यदि हम क्लोरीन के आयन की बात करें तो भाई ऑक्सीकरण संख्या धन एक है। पड़ोस में यदि हम देखेंगे तो क्लोरीन की ऑक्सीकरण संख्या माइनस एक है। कितनी है? तो आपने कहा sir minus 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 एक है। देखिए सीएल के ऊपर नेगेटिव है। तो भाई एक बार ऑक्सीकरण संख्या कम हो गई, फिर बढ़ गई। पड़ोस में यदि आप देखोगे तो फिर से वहीं पर हुआ, यहां पर भी वही चीज हुई। तो क्लोरीन के बाहर निकलने से ऑक्सीकरण संख्या जो है वो बढ़ गई, दो क्लोरीन बाहर निकले तो प्लस फाइव यहां पर हो गई। बात समझ में आई? बोलो यस सर। और यार ये यहां पर आपका जो है C L three, C L three, C L three, C L three, ठीक है, चलो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इस तरीके से जो है रिएक्शन आपकी कंप्लीट हो चुकी है और आपने ये जान लिया कि ये वो सारी रिएक्शंस है जिसमें ऑक्सीकरण संख्या कम भी हो रही है और ज्यादा भी हो रही है। एक और उदाहरण हम मस्त वाला लेने वाले हैं, आ जाओ। एक और उदाहरण हम मस्त वाला लेने वाले हैं कि क्या ClO4 negative जो है इसका असमानुपातन यानी कि डिसप्रोपोर्शनेशन होगा कि नहीं होगा। तो बहुत ध्यान से देखिएगा, ClO4 negative आपका जो है इसमें ऑक्सीकरण जो संख्या जो है क्लोरीन की वो कितनी है, तो आपने कहा सर प्लस सेवन है। तो इसका मतलब प्लस सेवन तो अधिकतम ऑक्सीकरण संख्या है, तो इससे कम हो सकती है। प्लस सेवन जो है एनसीईआरटी का बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चे, बहुत ध्यान से देखेंगे। तो इससे ये कम हो सकती है, मतलब प्लस फाइव हो सकती है, प्लस थ्री हो सकती है, भाई प्लस वन हो सकती है, माइनस वन हो सकती है, पर इससे ज्यादा कैसी होगी, मतलब प्लस एट या फिर प्लस नाइन जो है ये नहीं हो सकती है। बहुत ध्यान से देखेंगे बेटा, तो ये बिल्कुल भी नहीं हो सकती है। इसका मतलब one thing is clear here कि यहां पर आपका जो ClO4 negative है इसमें ऑक्सीकरण के संख्या के कम होने से इसका अपचयन जो है वो तो संभव है, पर इसका उपचयन जो है वो संभव ही नहीं है, क्योंकि मैं कह रहा हूं भैया क्लोरीन ने वैसे ही चार ऑक्सीजन को अपने साथ जोड़ के रखा हुआ है, एक और ऑक्सीजन को कैसे जोड़ेगा वो? तो इसका सिर्फ अपचयन संभव है, इसका जो उपचयन है वो बिल्कुल भी संभव नहीं है। ये बड़ा हॉट क्वेश्चन था, इसको बहुत बढ़िया तरीके से अपनी कॉपी में नोट करिएगा। बात समझ में आई? तो इसमें सिर्फ कौन सी रिएक्शन हो सकती है, तो कम होने वाली है, इसका मतलब यह हुआ कि इसमें सिर्फ अपचयन हो सकती है, उपचयन या ऑक्सीकरण यहां पर नहीं हो सकती है। और यहां पर जाकर यह खेल जो है पूरा खत्म हो गया। तो हमने जो है कौन सी कौन सी चीजें देख ली, रेडॉक्स अभिक्रिया में हमने जो है संयोजन अभिक्रिया देखी, वियोजन अभिक्रिया देखी। अब डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन जिसको हम लोग क्या बोल रहे थे भाई, विस्थापन अभिक्रिया बोल रहे थे, वो देख लिया। और सबसे इंपॉर्टेंट आपकी असमानुपातन अभिक्रिया यानी कि डिसप्रोपोर्शनेशन रिएक्शन जो है वो हमने देख ली। जितने क्वेश्चंस मैंने आपको करवाए हैं वो सारे दिमाग में फिट रखिएगा, उनमें से ही क्वेश्चंस आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछ लिए जाएंगे। और अगली क्लास तो इससे भी ज्यादा शानदार होने वाली है, जो कि आपको मिलेगी आपके अपने फेवरेट एजुकेशनल प्लेटफॉर्म पे, जहां पर आपको सब कुछ मिलता है क्वालिटी कंटेंट के साथ में। इवन आपको यदि बुक्स और ई बुक्स चाहिए तो इसकी भी जो लिंक है वो कहां पर गिवन है, तो आपने कहा सर डिस्क्रिप्शन में गिवन है। हम अगली क्लास में मिल रहे हैं, यदि कोई भी डाउट होगा सीधे कमेंट बॉक्स में जाकर आप अपना डाउट पूछ सकते हैं। हम मिल रहे हैं अगली क्लास में, बने रहिए magnet brains hindi medium के साथ। थैंक यू सो मच, जय हिंद।